वेलकम तो निम्ट एक्षिन सीरीज ऑफ और आज हम लोग इस मेडियों डिसकस करने वालने हैं वन अब दा बोस्ट इंपोर्टेंट निम्ट रेक्षिन और अधर कॉम्टिटिव एक्जाम देट इस बेयर बिलीगर ऑक्षिडेशन नामचे समझ में आ रहा है इस रेक्षिन क इसका मेकनिजम समझेंगे साथ में कुछ एग्जामपल डिसकस करेंगे और इंपोर्टेंट पॉइंट को नोट डाउन करेंगे तो लेट्स बेगिन पिद रिदा सम इंपोर्टेंट पॉइंट तो फस्ट पॉइंट जो है जो कि एक बाद जी पैट में पूछा भी जा कैसे करेंगे ए Pub हम अगर कीटोन लlord export करेंगे एक उसट करना होता है बस और वह बंचाताए Ester यह यह हमारे पास की टोन allem यह ester है, aldehyde अगर हमारे पास होगा, उसके अंदर हम oxygen को insert करेंगे और वो बन जाएगा carboxylic acid, यह aldehyde है, और यह हमारे पास carboxylic acid, आप समझ पा रहे होंगे कि क्यों हम bear believer oxidation को insertion of oxygen के नाम से याद करते हैं, यहां ketone था, उसमें सिर्फ एक oxygen इंसर्ट हुआ है, यहां aldehyde था, उसमें सिर्फ एक oxygen इंसर्ट हुआ है, इत बिकम्स carboxylic acid, एक और important point, दूसरा important point क्या है, वो है, migration of, migration of a group, from carbon to electron, deficient, electron, deficient oxygen, यह बहुत important point जो आपको याद रखना है, similar point हमारे back mind rearrangement reaction के अंदर भी होता है, वो हमने last class में डिसकास भी क्या था, उसके उपर एक question भी बना था, migration of a group from carbon to electron deficient oxygen, electron deficient oxygen मतलब की वहाँ पर oxygen के उपर positive charge है, और आप जानते हैं, oxygen एक electron negative group है, उसके उपर positive charge आना मतलब भूचाल आने जैसा है, जैसे back mind rearrangement reaction के अंदर क्या आता था, nitrogen भी उपर positive charge आता था, intermediate में, जिवकि nitrogen भी एक अच्छा खासा electron negative group है, और उससे भी जादा electronegativity होती है, oxygen के उसके उपर अगर positive charge आएगा, तो definitely वहाँ पर क्या होगा, migration होगा ही होगा, ताकि वो positive charge को dissolve कर सकते हैं, ठीक है, यह दो important चीज, तीसरी important चीज, यह जो reaction होती है, it takes place, it takes place, in presence of, पर अक्शी एसी एस, गहाँ हो, यह जसे कि मैं पर आजब को बोलिगे, ट्राइफ हिलोरो ट्राइफ लोरो आज़िक एसेडैज एसेड़ एसेड़ इसेड़ स्यूंद यह स्ट्रक्च्टर बना सकता हूं है अग cooking यहाँ पर, इस्ट्रक्च्चर होगा उसकार्चा, देख रहां कि यहां पर हो सकता है और हो सकता है यहां पर मेटा क्लोरो पर बेंचॉइक एसेड यह वर्ड आपको लिखावा मिलेगा कि एमसी पी पीबिये या फेर पर बैंचॉइक एसेड हो सकता है है अ ठीक है एस डू और भी होता है इन सब की प्रूसमें क्या हो सकता है यह रेक्षिन जो है वह वह कंपलीट हो सकती है बात क्लिए है ठीक है चलिए अब समझते हैं इसके मेकेनिजम को बहुत इपॉटेंट है मेकेनिजम अगर मेकेनिजम आपको समझ में आ गया है तो फिर आप वी भी आपको सब स्ट्रेट दे दे आप डेफिनिटली उसका प्रोडक्ट लाकी दिखा देंगे कि मेजर प्रोडक ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ एच इस पर बन्जोई के से पर बेंचोई को एसे लाए कि क्या करेगा यह टूटेगा सी सिक्स एच फाइब सी डबल बॉन ओ ओ ओ ओ ओ ओ नेगेटिव प्लस एच चान पॉसिटिव इस फर्स स्टेप अफ इस एक स्टेप में क्या होगा मालीजिए हमारे पस्कूई एक कीटोन हैं जिसमें एक तरफ आर और एक तरफ आर टेस है ठीख है अ जानते है अप सीजन जो होती है और पर क्या ओगा रोणपेयंगे यहां पर प्रोटोन है प्रहों स्कोईप्ष्टोन इपक्रस डाल Peos को इसलिए तरह बहुए इस तरीके से मिसाकत करेगा उसको तुरंत अपने वापस मांग लेगा एलेक्ट्रों वापस जाएंगे तो यह कुछ इस तरीके से फॉर्म करेगा और सी सिंगल बॉन्ड ओ एच क्योंकि कारवन की भी एलेक्ट्रों ऑक्सिजन के पास चले गए तो यहां पॉजिटिव चार्ड जाएगा यहां पर यहां पर हमारे पास रिएक्शन के अंदर एक क्या है नेगरिटिव चार्ड यहां पर है पॉजिटिव चार्ड करने वाली है इस से एंडिस विल फॉंड इस विल फॉंड इस और सी वेच यहां पर है आर डैस अब उसके बाद ओ टिकर उसके बाद बॉन ओ उसके बाद हमारा इस तरीके से ऊकराएगा इस वागे इस तरीका से भर सकते है कि यह जो है वो क्या है पर आश्टेव पर आश्याइव जहां आएक तरफ से तो यह पूछ इस तरीक के से ब्रेक होग आएगा देखे है आर, C, O positive, R dash, यहां पर O, यहां positive, और साथ में बनेगा इसके C6H5, C double bond O, O negative, यहां बनकर आएगा यहां पर, यहां देख पा रहे हैं कि oxygen पर positive charge आएगा, electron deficient species बन जाएगा oxygen, भुचाल आने जैसे चीज़ है, और यहां को यह अपने यहां से electron भी नहीं खीच सकता, यह simple एक ही चीज बसती है, कि यह या फिर यह, इन दोनों में से किसी एक group को migrate करना पड़ेगा, इस oxygen के उपर, बट किस group को migrate करना पड़ेगा, कौन सा group migrate करेगा, यह चीज़ तो decide करने पड़ेगी न, ऐसे तो नहीं कोई भी group आ जाएगा, उसके लिए होता है यहां पर एक migratory aptitude, क्या होता है, migratory aptitude, देखिए, migratory aptitude, कि कौन ज्यादा preference मिलेगी, किसको oxygen के पास जाने के लिए, सबसे ज्यादा preference जो मिलेगी, वो मिलेगी H को, उसके बाद 3 degree alkyl group को, उसके बाद cyclohexile group को, उसके बाद जो preference मिलेगी, वो मिलेगी 2 degree को, फिर phenyl को, और उसके बाद फिर आपका 1 degree और methyl group को, यह आपका migratory aptitude होगा, इस तरी के सजाएं की चीज़े, वहाँ पर, ठीक है, चलिए, वापस आते हैं, फिर जैसे ही यह migrate करेगा, यह वाले group को और उठा के लिए के चलते है उपर, यह वाले group उठा के लिए के चलते हैं, फिर जैसे ही क्या होगा, यह group था हापर, sorry, यह group था, इन दोना में से किसी, एक को migrate करना पड़ेगा, ठीक है, कोई एक migrate करेगा, डिपेंडिंग करेगा, इस migratory aptitude पर, this migratory aptitude, यहाँ को याद करना पड़ेगा, यहाँ उसके पोजिटिव, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पोजिटिव चार जाएगा, oxygen अपनी एलेक्ट्रोन देगा, और प्रोटोन बहार आ जाएगा, यहाँ से, और दिस विल फॉर्म, R, C, डबल बांड, O, और उसके बाद, O, R, दिस इस यह और, इस यह और, इस यह जिसकी हम को आलास्थी, इन बेर बिलिगर उक्सिडेशन, इस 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 इन बेर बिलिगर उक्सिडेशन, लेट सॉल वन एग्जाम्पल फॉर दिस, ओके, माल लो हमारे पास, यह है, यह हमारे पास की टोन है, हम इसकी रेक्शन कराएंगे, अब आप जानते हैं कि हमको सिर्फ एक ऑक्सिजन इंसर्ट करनी है, और जो हमारे पास इलेक्ट्रोन डेफिसेंट स्पिसीज बनेगी, देखो, जहां से देखना, यह एक इंटर्मीडिट बनेगा, यहां पर, मैंने मेकनिजम क्यों बढ़ाया था आपको, ताकि आपको ची यह इस बाद तो यहां sleeping, टिक है, तो इसके बाद क्या होगा यहां पर किसी एक ग्रॉप को आना होगा इसक्थर्कशिजन पर कोई ग्रॉप औ reicht को में प्रूप साइक्छल प्रेफ है पहले इंगा, थह थो उसके बास तुए ग्रॉप यहां से हैं मााइगकर deze honest ती कि को तक इस्टर इस इसे इस्टर और फानल प्रोड़क्ट और बियरब लिए रॉक्षिछ जैजिशन जो एपलिकेशन हो क्या है अपके पास सैट किस तरी के से अगर आपके पास सैट के टोन है आप क्या कर सकते हैं था यूसिंग बेट बिदी कर और के अंदर कर सकते हैं साथ में क्या होगा विद राइजिंग कारवन नमबर एक कारवन नमबर रिंग कर सकते हैं यह रिंग के मैंबर होंगे उसको आप इंग कर सकते हैं तो दिस वाज आल एबाउट दिस वाज आल एबाउट बेयर विलीगर ऑक्सिटेशन अगर मेकनिसम को अगर आप याद रख लेंगे डेफिनिटली आपको चीजे जो हो एकदम क्लियर हो जाएंगे और कोई भी कुशन आपको आएगा इससे लेटिर तो आप उसको सब्सक्राइब कर पाएंगे ऐसे कुशन ओड़ेटी जीपेट में पूछे जा चुके हैं आगे भी पूछे जा सकते हैं तो अपने कॉंसेप्ट को क्लियर रखिएगा और जुड़े रहें फार्मेस इंडिया के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विद न्यू कॉंसे